कि अभी तक आपने इंडिकेटर्स पढ़ें इंडिकेटर्स में आप यह पचांद करते हैं जो इंडिकेटर्स आपने अभी तक पढ़ें इंडिकेटर्स पर यह पचांद करते हैं कि यह यह बेस्ट करते हैं जैसे पॉर एग्जाम्पल अगर आप रिटमस करते हैं तो लिटमस क्या आजाते हैं अगर वह लिटमस दूरेट हो जाता है आपके बांते हैं जो डिवन सप्सेंस ते हो क्या एसिक पर अगर वह ले तू पर अगर आपको दो यह चैंट और दूसरा भी एसिट जैसे इस इंपल एक्जांपल मारें का आपको एस्टेएल ले और एस्टेश अपर चैंट लिए पर यह और और प्येसिश घ्या गया गय करे दूसार दिया गया है करें कि अबभा से अब आपको लिओंधिश्ण करेंगे कर ंजाता है taking यह नहीं हो पिसान सकते हैं चुन है इसे चोंके रिक कह सकते हैं कि मेरा यह निचा सकते हैं कि यह सब्सक्राइब कुन सा है इसको इन दोनों इंडिकेटर्स में आपको पूचा जाता है आपको यह भी बता होना थी इन दूसरे इंडिकेटर्स और इस जिए निकेटर के द्वारा आप यह एक और इसकी वह इसकी पहुती है और इसके उपर एक पर इसकी पहुती है जिसके अपर गलर दिया गये हों यह यहां पर आपके पूरे कलर आते हैं, क्या आते हैं, कलर तो जैसे ग्रीन कलर है, एक तरफ आएगा, रेड कलर आएगा, पर एक तरफ बॉइलेड कलर आएगा, यह कलर आपको, बुक्ते पेज नमर, पेज नमर पेज रहें, अजला पेज निकला आप बुक का, पेज नमर ट्वेंटिसिट, पेज नमर पे देखो, आपको फिछल 2.7 बेरका है, 2.7 पेज पर कलर कार निये, रफ टाइज, यह जो आपका इंडिकेटर ही है, आपको पेज पेपर का पलर है, और इस कलर के अजार आप पेज को इडेंटिफाइग कर सकते हैं, जो कलर देखो, इधर जो जीरो एंड है, जीरो से बहुत जाजाथ नार्क रेट कलर आएगा, पिल रेट कलर अलका अलका होता जाएगा, और दीरे-दीरे ओरेंज कलर आजाएगा, और जो आपका इच में है, तेवेंगे, वे तो यह आपका यूनिवर्सल इंडिकेटर का प्रेपर है और इसको आपको इसको आपको कंपेर करना है और इसके उपकर आएगा उसको इस कलर से मेच करना है जैसे इन लोणों में से आप आप यह कोगे है तो ज़्यादा प्रेपरिक एससे अर्यग्म मेरा निम्यृतल होंगे तो अगर आप कंपेर करना चाहिए तो प्रोंब कर लो इस पर लिख वह हुई है और इस यह पर अश्पास आगी पर इसकी प्री इंडिकेटर के तो पूरा प्रूर को भी आप को याज करना पड़ेगा तो बीन कलर जो है वह 7 को बताएगा जो यहां से वोईलेट करें वह एक्षिम वोईलेट 14 पे आएगा और जो रेट करें वह पी एच 0 पे आएगा जीरो से द्रेंगे वह सारे के थारे और शेंटरल होगा और इस पे आरे ब्रेस आएगे लित्मत या दूसरे इंडिकेटर जो अल्पट्री इंडिकेटर यहां आपने यूज किया थे वह क्यावल आपको यह बता सकते हैं कि यह सब्सक्राइब करते हुए जो इस इंडिकेटर को अफ्योग करते हुए जो एच pH में अपने बताएँ थी सेंच आवर धर मन्मर्डू ए है पोंदन और ग्रमन मंदा हलं इन बता हुए आपने थी युखा कर ऑफने यह त्यूंत कर आफ हो एह न goodしたite आपने नजर्ट्टू आपने क्या बनाया पी एक पी एच का एस टाल और क्या हो जा सकते हैं मींस पावर गिसकी है एक प्लस आयो स्लीशन में कितना है ज्यादा है जाता हमें उसके अधार से उसको डिसाइज होता है कि वह टीज है या पे चाल्ड ए कबेंज हुँ है अगर आप डेपिनेसन में जाएंगे तो डेपिनेसन मिल्ड तिए टाए है नेगिटीव लोगरित्म ओफ s plysn ian concentration नेगिटीव लोगोफ s plus ian concentration is called as ph यह डिपिजन है नेगिटीव लोगरित्म ओफ s plus ian concentration is called as ph तो किसी भी आपको दातो जोन्यूमरिकल होगी नहीं लोगरित्म निकालनी नहीं पड़ेगी जाखना है यह सकता है यह संद्रेंटि को और स्थों पॉर्मुला आपको तेंसे पूर्म इसटी आपको जाएं देए है इंक तो आपको आपको पावर दे रहें कि आपको बावर से सब्सेश्खान की इन की पावर दे रहें दे रहें कोई आप पिएष मानेंगे मनलों कोई पी से समझ है तो आपको इस 10 की पावर को 14 में से माइनस करना पड़ेगा तो 14 माइनस 3 है अब पी एक चाहेगा वो आएगा 11 कि दो नो नो नुमेरिकल सेट पार वर देख लो यह आसकती है चला और को नुमेरिकल ने आसकती तब अगर वो देते हैं पिए चल्कुलेट करने के लिए तो जो टेन की पावर है वो कहो ही पी एट रहेगा आपको प्रश्चेगा वह आपकी पी एट होगी तो और अगर वह वह आपकी पी एट होगी इस फॉर्टी माइनस री और प्रेट इस इकोल टू एलेवन ठीक है तो यह आसकता है इसका और पर इंडिकल नी आसकती है पीएज की डेपिनेशन होगी आप आप अपन प्रेट प्रश्चा राइड आते हैं पीएट इस्केल वेरीज प्रॉंग जीरो टू पर्टीन जीरो टू पर अगर लोएट पीएज क्या है जीरो हाए प्रटीन यह आपके हाय प्राइड प्रोजेक्ट प्रोजेक्त था एक इसे आपन के अब दोनों होता है दोनों उसके अंदर प्रिजेंट होते हैं का अगला है आपका टॉपी कीज केल प्येड का मलब आपका है जो आपका होता है अगर एक कोरते हैं इसलिए अपने पी एसकेल जो रेंज पी इसकेल की बागी डीटेल में अपने को नहीं जाना है जो आप इसना समझ सच्थे हैं कि प्याइज की रेंग जीरो फॉटीन रखी क्यों गई है तो कि आपका अनिक प्रोटेक्ट जो होता है वातर का वह उता है एक और एक माइनट अपने एक यह तो प्रोटेक्ट इतना होता है है 14 तो मिनिमम मेल्यु करती है है जाउंग हो फॉर्टीन तक जो फॉर्टीन यह पूरी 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 पीहिस इसके लाएगी सब्सक्राइब को आप बना सकते हैं कि यह को बनाएंगे इस प्रकार से बने गई है जहां पर आपको लगे एक इक वहां पर आपका पी एक कुंता आएगा यह जो कॉंसेंटेशन है इसको आप एरो मार्स से बता दें तो आपको लगेगा यह कॉंसेंटेशन किसका है एक प्लस आयन का तो उपर वाला पॉंसेंटेशन जिसका है एक प्लस आयन का और नीचे वाला जिसका है प्लस आयन का पॉंसní का तो इसको आपको लुक duy नटेशन का के सब्सक्राइब पर फिर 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 फॉर फिर फॉर फिर फाइब पिर इस टेवन एट नाइन टेन एलेवन तुवेल थर्टीन और फॉर्टी यह आपकी पीएट सेल है पूरी की पूरी अब देखो यहां से ञि practise प्सके अंदर इसधार से लेकोगे फ्रस प्रसायात मिलता होता है इसले उसका होता है तो चाहें कि नहीं जादा हो गए इसले उसका करेक्टर क्या होता है सबस्ट आप देखेंगे तो यह सबसाइन पर यह जाँ और फिर फिर बडेगा पर तो आप देखेंगे तो से ज्यादा ही होगा तो यह पीएट रहेगी एसीड की एसीड की जो पीएट आएगी वह आएगी कि जीरो टू इस पॉइंट नाइन तक और भी ज्यादा हो सकते हैं सेवन से लो बिलो जैन सेवन वह सभी पीएट एसीड की है इसके अंदर भी आप यह वाह सकते हैं कि जीरों से लेकर सी तक टो इसीड होते हैं अगर इनकी प्याद से थिरी में आती है तो वह उसीड होता है और 4-2 लेकर 3.1 यह उस्ते जादा ले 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 या 4 ले तो 4-2, 6 यह लेवल 6.9 का यहां तक मालेंगे तो V-Casid आते हैं तो pH के अजार पर भी आप strong और V-Casid बता सकते हैं पहले जो बता हैं आपको strong और V-Casid तो किसा आजार से बता है, dissociation का आजार से तो dissociation 100% होता है, तो strong और dissociation lowest होता है तो भी तो वह कब हो ही है, एक प्रेस आयन मनेंगे, तो उसके आजार पर आपन बता सकते हैं भी आपका हो गया 1-2, 2 अब आप रेखेंगे, neutral तो neutral की जो pH होती है, वो होती है एड़क्त 7, और इस pH पर हएट प्लस आयन का concentration, OH-1 concentration के दिल्फूल एकपल होता है हलो हएट प्लस और OH-1 का concentration दोनों क्या होगा, एकपल होगा, तो यह जो pH होगी वो neutral, pH होगा 7, मेटर होगा neutral, और हएट प्लस और OH-1 की concentration के होगी एकपल, एड़क्त, तो यह पर आप देखेंगें, तो अजो ajust होते है तो यह एकपल होगा, तो हो चलक देखेंगे, conscious होगा, प्लस और OH-1 का, टो इस दुसरे का क्या का एकपलिक प्लस ने क्या कर देखेंगे, कि कैट लिएमिस chemicals के अंदर क्या होगा को एक माइन साइन की कॉंसेंटेशन से ज्याजा होगी तो इसलिए वो सभी बेस है अब इसके में जो प्रेंज करेंगी वो होगी 7.1 तो 14 7 से अब और और अप्टू 14 यह आपका बेस है इसमिंस यहां पर क्या हैगा 7 से लेकर अगर आप 7.1 से लेते हैं तो 10 तक वीक बेस आएंगे और 11 से लेकर 14 तक स्टॉंग बेस आएंगे पूरा पर्फेक्ट इविजन नहीं है पूरा पर्फेक्ट इविजन नहीं है और 10 और 12 13 14 अगर आती है तो बेस में संपिजर होते हैं यहां तो गया आपका लुट्रम यह जो हो गए यहां से यहां तक इनको अपन माझते हैं वीक कि यह जो सपिख हो क्या ओकड़ पीक कि द एंगे ग्हें इधर गये तक यह जो सरी तक स्टॉंग एसी और यह जो आएंगे यहां से यहां तक वो वीक एचिद आएगा अगर आप राइट एंट साइड में तो बेस होगा वीक, लेट एंट साइड में हो जाएंगे तो वीक एचिद होगा अगरा आप यहोगा होगा विदमेंस अगर आप यह दहना चाहएं तो यह कैसे सकते हैं कि ऋता है वह ने किसा होता है अध्यक्टर इंक्रीजेश मिक्स को इसको सब्सक्राइब इसको डूनों तो रह यह को एग्यों साइद में तो एस तो इसको डून्स तो डूनों होगा राइट इन साइड में जाएंगे तो बेसिक केरेक्टर इंक्रीज़ेश और ओस मायन राइन कॉंसेंटर इंक्रीज़ेश तो असिनिक केरेक्टर और बेस्टर और आपकी पूरी पीएट स्केल आपको तमझे आदेगे तो लेट एंड साइड में जाएंगे तो एस्टिक केरेक्टर इंक्रीज़ेश होगा तो यहां पर लेट एंड साइड में जाएंगे तो ओस मायन राइन कॉंसेंटरेशन डिक्रीज़ेश होगा और राइट एंड साइड में जाएंगे तो ओस मायन राइन कॉंसेंटरेशन एस प्लस आइन कॉंसेंटरेशन डिक्रीज होगा तो आपको यह सब पता होना थी है वैसे आप इसको हजार दो बता सकते हैं यह पूरी आपको पूरा आना थी है कि एक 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 कंपलीट लोगा है कि एक के आगया दो कुछ सब्सेंट्रे उनके पीएच भी आपको याद वह ओने जिये जैसे आपके टिग्र टूपॉइंट पर गुंदीसिक्स में गैस्टिक जूस्ट जिस्टिक जूस्ट का पीएच बेर का बाउट 1.2 बदलब यह जो आपके सी जूस मनता है इंट बट्व से लगभर यह लगबग यह कलर से भी यह पता सकते हैं एप पूल वादर और ब्लट तो फ्रीख वादर होता है अगर था लगभ उस्की प्यूल फेस्टे आप आप यह निट्रल होता है और बागी का जो वादर हो स्की ब्लॉड और एसलाइब होता है चैनला इसको सुभाद करते हैं और श्रयाई आती है तक हुआ बूंग करते हैं टो इसको आप की सकते हैं इसलिए इसको आप एंटा एसी के रुप में उप्योग करते हैं आप आप पोजीटू एसी डिटी को फूर करने के लिए जिनको आप उप्योग करते हैं फिर तोडिय माइरोक्षाइब प्रफ्ट्व एंटा फ्री अवर्टों अबलगाइब आप प्रफी नटी और यह फोर्टों बहसे हैं यह आपके फीएच हो गई पूरी फिर एपन आजाते हैं इंपरेंस औंप ही एंटे इंटा लाइट अगर आप पीएच का इंपॉडेंस जानना साथे हैं तो आपकी कर दो कर दो कर दो कर दो दो कर द 두 को exactly अगला टॉपिक है इम्पोर्टेंस और पी-एच पी-एच का इम्पोर्टेंस क्या है और जो आपको टॉपिक दे रहा है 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 अनुक्abs होते है रहे नहीं होते है या नहीं होते हैं तो इसको आप तो अप्रोक्ट्यमेट थेला बहाईगी यह यह उसको पाद आपको पीकित हैं अच्छी ग्रोच आते हैं तो इसको पीएट संश्थ होते हैं प्रोपर करेगी जब प्रोपर वार्ट करेगी जब प्रोपर वार्ट करेगी पर इसके अप्रोडिंग वर्क नहीं कर पाएगी तो यह प्रुसी तरह से जो आपका रेन वाघर खर रेन यिगां पिए वाटर के अदर अधर यूटिक लाइवर्ट से वो दिस्टो हो जाएगी तो पहलों पर ने किला इसे प्रवाइवल से अब यह अर्कलाइन तो मिए अग्वाइवल करेंगे एद्वाइवल करेंगे अदर फिए उसके रॉटिक लाइवल करने में कि आती है तो यह आपको क्यों यह बताता है कि अनिमल और जो आपके प्लांट में वह संसिटीव होते हैं तो बिल्कुल होता है तो हुमन कहां पर करेगा यहां पर प्याद रखना है इंपोर्टेंट प्याच है आपकी और बोडी का ऑप्टिमम ब्रेंग 7-7.8 है उसी तरह से प्लांट के अगर अगर आप देखते हैं तो आपका बेक्याड है आपकी जो पीछे फोई है उसका पीएच को होना थी है वह भी नॉर्मल पीएच होना थी है ना तो ज्यादा है ना ज्यादा बेस होनी थी है तो वह सुस्पाइल है देख्याड में तो आपकी प्लांट की जो नॉर्मल नहीं रे पाएगी तो अब आपको क्या करना पड़ेगा अगर आपकी तो बहुत ज़दा है तो आप उसके अंदर क्या डाल दें तो वह कहां पर है लगबद नुट्रल के चरीब आपड़ेगी पर अगर आपकी तो बहुत ज़दा बेसिक है तो आपको यहां करना पड़ेगा थोड़ा सा एसिट जाल दें तो उसकी पीएच नॉर्मल ऑप्टिमम नुट्रल के आपक आपको यहां करती है अगर ज्यादा को इंपोड़ेंज नहीं है अगला है पीएचिन आपको डाइजेस्ट्व सिस्टम कि यह इंग आवर डाइजेस्ट्व सिस्टम कि विएचेस्ट्व सिस्टम में पीएच का क्या का वब घ्सक्राइब करता है यह करता है यह करता है जो भी इसका एक वाम है तो आपकी डाजी सिस्टम में यह स्टेल बनता है जब यह आप खाना करते हैं पर यह स्टेल अगर हाई बनेगा है ना जाड़ा बनने लग जाता है है ना बहुत है अगर एक नॉर्मल डेवल से हाई चला जाता है यहां ज्यादा हो जाता है तो आपको एसी डीटी हो जाएगी क्या हो जाएगी एसी डीटी हो रहा है और उसकी वज़े से आपको पता हो तो इसको शूर अगर करना है आपको एसी डीटी तो आप क्या यूज कर सकते हैं बेस तो कि आप एक्सा एसीड को नूट्राइज करना पड़ेगा और यह बेस को क्या कहता है एंटा एसीड कहता है तो एंटा एसीड क्या हो गया डेफिनेशन में जाहिए एक एंटा एसीड क्या होता है डबेस विचा जूज कुट नूट्रीजर एक्सक्षण करता है अध्या एक्सक्षण झाल एक्सक्षण झाल एक्सक्षण